नमस्कार, UPSC Current Affairs प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है hammerhead shark की एक नई nursery की खोज। शोधकर्ताओं की एक टीम ने Ecuador के गैलापागोस द्वीप समूह के पास hammerhead shark की एक nursery की खोज की है। नई nursery की खोज विशेष तौर पर hammerhead shark के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह गंभीर खतरे से जूझ रही है। इससे पहले भी द्वीपों के पास समान विशेषताओं वाले दो अन्य स्थानों की पहचान की जा चुकी है। द्वीप के आसपास एक अभियान के दौरान पर्यावरण मंत्रालय और सैन फ्रांसिस्को डी क्विटो विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने साथ मिलकर इस स्थान की खोज की। International Union for Conservation of Nature यानी IUCN ने hammerhead shark प्रजाति को गंभीर रूप से संकटग्रस्त माना है। शार्क निगरानी कार्यक्रम गैलापागोस संरक्षण विभाग और सेव our seize foundation की देखरेख में है। यह क्षेत्र युवा शार्क आबादी को ट्रैक करने और उनके प्रवासन पैटर्न को समझने के लिए शोधकर्ताओं को सहायता प्रदान करेगा। गैलापागोस द्वीप समूह प्रशांत महासागर में भूमध्य रेखा के आसपास फैले ज्वालामुखी द्वीपों का समूह है। गैलापागोस द्वीप समूह Ecuador का एक हिस्सा है। इसका नामकरण यहाँ पाए जाने वाले कछुओं की एक विशालकाय प्रजाति के आधार पर किया गया है। इस द्वीप को यूनेस्को के पहले विश्व धरोहर स्थल के रूप में वर्ष 1978 में चुना गया। गैलापागोस द्वीप अपने अनोखे वन्य जीवन के साथ ब्रिटिश वैज्ञानिक चार्ल्स डार्विन के विकासवाद के सिद्धांत के लिए महत्वपूर्ण था। यह कई प्रजातियों का घर है जो कहीं और नहीं पाई जाती हैं, जैसे विशाल कछुए, फ्लाइटलेस जलकाग और समुद्री इगुआना।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।